हरे कृष्णा। आप सभी को धन्यवाद प्रणाम। श्रीमद् भगवत गीता सत्रों की इन श्रृंखला में सभी भक्तवृंद का स्वागत है। हम सभी यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ के संस्थापक आचार्य कृष्ण कृपामूर्ति श्री श्रीमद एसी भक्ति वेदांता स्वामी SrilaPrabhupada द्वारा लिखित सुंदर पुस्तक श्रीमद् भगवत गीता यथारूप के माध्यम से भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के मध्य 700 श्लोकों के संवाद से युक्त गीतोपनिषद भगवत गीता का यहाँ श्रवण और पठन करने का प्रयास कर रहे हैं। आज सत्र 43 में अध्याय 10 भाग 2 सभी भक्तों के सानिध्य में हम सभी यहाँ पर श्रवण करेंगे। जैसा कि सत्रों का प्रारूप है, संक्षिप्त पुनरावृत्ति, मंगलाचरण और उसके पश्चात एक एक श्लोक का हम वाचन और अध्ययन करेंगे। मेरा सभी से अनुरोध है, जिनके पास पुस्तक है वो पुस्तक का प्रयोग करेंगे। अन्य सभी की सुविधा के लिए यहाँ स्क्रीन पर हम लोग श्लोकों को भी देख पाएंगे। तो संक्षिप्त पुनरावृत्ति के इस क्रम में अध्याय 10 श्री भगवान का ऐश्वर्य, श्लोक संख्या 1 से लेकर 7 तक कृष्ण को अचिंत्य और समस्त आध्यात्मिक तथा भौतिक जगत के स्रोत के रूप में जानना, गीता का सार शुद्ध भक्ति, जहां हमने चतुश्लोकीय गीता श्लोक संख्या 8 से लेकर 11 तक देखा और श्लोक संख्या 12 से लेकर 18 तक अर्जुन द्वारा कृष्ण की सर्वोच्च स्थिति को स्वीकार करना था। श्लोक संख्या 1 से लेकर 7 तक, जिसे हम अचिंत्य शक्ति स्वरूप में कह रहे हैं, वहां पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण आश्वस्त करते हैं जीवों को अर्जुन के माध्यम से कि कृष्ण को जानने वाला स्वतः सभी प्रकार के पापों से मुक्त हो जाता है। पहली बात तो कृष्ण को जानना ही आसान नहीं है। उन्होंने कहा देवताओं और महर्षि तक मुझे नहीं जानते क्योंकि उनकी उत्पत्ति भी मुझसे होती है। तो जिस प्रकार एक शिशु अपने माता पिता के बारे में सिर्फ उतना ही जान सकता है जितना माता पिता उसे बताएंगे, जितना उसे जानकारी समझ परख से ज्ञात होता है, उसी प्रकार देवर्षि और देवताओं और महर्षियों के बारे में भी भगवान ने कहा वो भी मेरी कृपा से ही जान पाते हैं। तो अध्याय 9 में परम गुह्य ज्ञान देने के बाद, जीव को ये कहने के बाद कि मनमना भव मत भक्तो, मेरे में अपना ध्यान स्थिर करो, भगवान अध्याय 10 में यहाँ पर अपने ऐश्वर्य का, विभूतियों का ज्ञान कराते हैं ताकि जीव की प्रकृति स्थिर हो जाए। इस जगत के किसी भी प्रकार के सुंदर, बलवान, वैभवशाली, शक्तिशाली वस्तु, व्यक्ति को देखकर वो उसमें भगवत दर्शन कर सके, क्योंकि इस अध्याय में भगवान बताएंगे पशुओं में मैं क्या हूँ, पक्षियों में क्या हूँ, मनुष्यों में क्या हूँ, देवताओं में क्या हूँ, ऋषियों में क्या हूँ, किन्नर में क्या हूँ, शब्दों में क्या हूँ, मैं विभिन्न प्रकार के वेदों, ऋचाओं, संहिताओं में क्या हूँ। तो इन सब का ज्ञान भगवान इसलिए देंगे ताकि जीव अपने आप को स्थिर कर सके।
तत्पश्चात भगवान ने सभी प्रकार के भावों में बुद्धि, ज्ञान, संशय, मोह, मोह से मुक्ति, क्षमा भाव, समता, तुष्टि, तप, दान, यश में स्वयं के प्रस्फुटन का परिचय देते हुए अर्जुन के माध्यम से कहा है, जीवों के ये विविध गुण मेरे द्वारा ही उत्पन्न होते हैं। तो हमने देखा किस प्रकार भगवान अलग अलग स्थानों पर इन गुणों को प्रस्फुटित करते हैं, प्रद्युत करते हैं हम सभी के लिए। श्लोक संख्या 7 में भगवान अपनी अचिंत्य शक्ति के बारे में बताते हुए अर्जुन के माध्यम से कहते हैं कि कृष्ण की मेरी इन शक्तियों की सराहना करने से शरणागति प्राप्त होती है। सराहना कब कर पाएगा जीव? जब वो द्वेष मुक्त होगा, तब वो सराहना कर पाएगा। 8 से लेकर 11 तक हमने जाना था जीव का और भगवान का संबंध क्या है, जीव भगवान की किस प्रकार से शरणागति करता है और ऐसा करने के परिणाम में भगवान अपने भक्तों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं। श्लोक संख्या 10 और 11 में तेषां सतत युक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धि योगम तम येन मामुपयान्ति ते। तेषां सतत युक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकम, जो मुझे प्रीतिपूर्वक भजते हैं, सतत लगातार निरंतर मेरा चिंतन करते हैं, उनको मैं ऐसी बुद्धि देता हूं कि वो अंत समय तक मेरी स्मृति में रहते हैं और उसके पश्चात मुझे प्राप्त करते हैं। उसके पश्चात भगवान ने अर्जुन के प्रश्नों का उत्तर देने का क्रम आरंभ किया श्लोक संख्या 19 से, जिसे हम श्रवण करेंगे। तो अर्जुन 12 से 18 तक प्रश्न करते हैं, अपना भाव व्यक्त करते हैं। वो कहते हैं, मैं आपको जान गया कि आप ही भगवान परम धाम ब्रह्मभूत परम पवित्र हैं। आपके बारे में जानने से कभी तुष्टि नहीं हो सकती, आपका ऐश्वर्य असीमित है और कृपया मुझे अपनी उन विभूतियों के बारे में बताएं जिनके माध्यम से आप इस जगत में व्याप्त हैं। तो आज के सत्र में हम लोग श्लोक संख्या 19 से भगवान के श्रीमुख से भगवान के ऐश्वर्य के बारे में श्रवण करेंगे। पहले मंगलाचरण करते हैं और उसके पश्चात इन सुंदर ऐश्वर्यशाली श्लोकों के माध्यम से भगवान की विभिन्न अवयवों में उपस्थिति की इन विभूतियों का हम दर्शन करेंगे। <clears throat> ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरु वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सगण रघुनाथान्वितां तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादान सगण ललिता श्री विशाखान्वितांश्च।
हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। तो पुनः सभी भक्तों को सादर प्रणाम है। सत्र 43 में श्रीमद् भगवद गीता यथारूप से अध्याय 10 भगवान श्री भगवान का ऐश्वर्य भाग 2 श्लोक संख्या 19 से हम लोग आज के सत्र को आरंभ करेंगे। तो श्लोक संख्या 19 से लेकर 42 तक श्लोकों के इस समूह में भगवान श्री कृष्ण अपने ऐश्वर्य के बारे में बता रहे हैं। अर्जुन द्वारा भगवान की सर्वोच्च स्थिति को स्वीकार किया गया है। भगवान के द्वारा परम गुह्य ज्ञान के पश्चात अपने ऐश्वर्य के बारे में व्यक्त करते हुए जीव की, भक्त की मन स्थिति मेरे पर और अधिक दृढ़ रहे और इस जगत में कहीं भी भ्रमित न हो, इसलिए भगवान ने आरंभिक श्लोकों में इस अध्याय के अपनी स्थिति से और परिचित और अवगत कराया है। तो श्लोक संख्या 19 में भगवान कहते हैं, श्री भगवानुवाच हंत ते कथयिष्यामि दिव्या ह्यात्मविभूतय प्राधान्यतः कुरु श्रेष्ठ नास्त्यन्तो विस्तरस्य मे। श्री भगवान ने कहा, हाँ, अब मैं तुमसे अपने मुख्य मुख्य वैभव युक्त रूपों का वर्णन करूंगा, क्योंकि हे अर्जुन मेरा ऐश्वर्य असीम है। तो अर्जुन ने कहा कि मैं आपकी विभूति के तत्व के दर्शन करना चाहता हूँ, उनके बारे में जानना चाहता हूँ। और भगवान ने कहा, मैं मुख्य मुख्य वैभव युक्त रूपों का वर्णन करूंगा, क्योंकि सारे ऐश्वर्य को व्यक्त कर पाना संभव नहीं है। जीव के रूप में हम सीमित हैं और भगवान के कार्यकलापों की समग्रता को समझ पाना हमारे लिए संभव नहीं है। फिर भी भक्तजन भगवान को और भगवान भक्तजनों के सम्मुख अपने आप को प्रस्तुत करने का प्रयास करते हैं। विचार रूप में भी यदि देखा जाए तो प्रकृति के एक एक कण के अवयव में, क्योंकि भगवान समस्त कारणों के कारण है, भगवान कहते हैं उनकी शक्तियां असीम है, ऐश्वर्य असीम है। एक एक अवयव के में भगवान किस प्रकार उपस्थित है इसको तो समझा ही नहीं जा सकता। इसलिए प्रधान्यतः प्रमुख विभूति शब्द है। तो विभूति का अर्थ होता है, SrilaPrabhupada कहते हैं तात्पर्य में, विलक्षण ऐश्वर्य। विलक्षण ऐश्वर्य। वैकुंठ लोक में तो भगवान की शक्तियां अनेक रूपों में फैली हुई हैं, भौतिक जगत में भी अनेक रूपों में फैली हुई हैं। अब उनमें से प्रमुख विभूतियों को भगवान यहाँ व्यक्त करने जा रहे हैं। तो रंग बिरंगी शक्तियों में से कुछ आंशिक का यहाँ पर वर्णन किया जाएगा। क्या कह रहे हैं श्लोक संख्या 20 में भगवान कहते हैं, अहम आत्मा गुणाकेश सर्वभूताशय स्थित अहमादिश्च मध्यम च भूतानामंत एव च। हे अर्जुन, मैं समस्त जीवों के हृदयों में स्थित परमात्मा हूँ। मैं ही समस्त जीवों का आदि, मध्य तथा अंत हूँ। भगवान ने यहाँ पर अर्जुन को अध्याय 1 में अर्जुन को गुणाकेश से संबोधित किया गया था। यहाँ अध्याय 10 में भगवान अर्जुन को पुनः गुणाकेश से संबोधित करें। गुणाकेश वो था, दो अर्थ थे हमने समझे थे, जो निद्रा पर विजय प्राप्त कर चुका है। निद्रा का अर्थ अंधकार, अज्ञान से भी कहा जाता है। जिसने अपने जीवन के तमस को, अज्ञान को मिटा दिया है, वो भगवत प्राप्ति का अधिकारी है। तो उसके लिए समझ पाना संभव है कि भगवान कहाँ है, कौन है और किस रूप में अपने आप को व्यक्त करते हैं। तो सबसे पहले भगवान अर्जुन को बता रहे हैं कि अपने मूल विस्तार के कारण तो वो समग्र जगत की दृश्य आत्मा में अभिव्यक्त हो रहे हैं। प्राणी मात्र में प्रधान महत तत्व, जब हम तत्वों की बात सुनते हैं तो महत तत्व में 23 तत्व, जब 24वें तत्व के रूप में महत तत्व भगवान कहते हैं, वो क्या है? वे प्रधान जो महत तत्व की आत्मा है वो स्वयं भगवान है। जब महाविष्णु रूप में प्रकटीभूत में ब्रह्मांडों में प्रवेश कर रहे हैं भगवान, तो जीव में वो पुनः परमात्मा के रूप में अपने आप को प्रस्फुटित करते हैं। तो जीव का जो शरीर, जो जीवात्मा हम कहते हैं, वो वास्तव में क्या है? परमात्मा की स्फुलिंग, जैसे अग्नि की चिंगारी होती है वैसे उपस्थित है परमात्मा के स्वरूप में। उसके पश्चात भगवान श्लोक संख्या 21 में कह रहे हैं, तो अब एक एक ये सरल क्रम है, एक एक श्लोक में हमें तीन तीन चार चार विभूतियां इस प्रकार से भगवान 82 विभूतियां कहा जाता है। यहाँ पर संख्या कम ज्यादा होगी तो आप लोग उसे सुधार सकते हैं। इस अध्याय में भगवान 82 करीब विभूतियां हैं अपनी अभिव्यक्ति की, जिसके बारे में यहाँ पर वर्णन करके बता रहे हैं। तो आप लोग गिनना चाहें तो गिन भी सकते हैं। आचार्यों से इस प्रकार श्रवण किया है। संख्या इधर उधर निश्चित रूप से हो सकती है। कहने का अभिप्राय यह है कि स्मरण यदि सब कुछ ना भी रहे तो भी समग्रता के रूप में हम ये समझ पाएंगे कि भगवान मूल रूप से किस समूह में किस रूप में उपस्थित हैं। श्लोक संख्या 21 में आदित्यानामहं विष्णु ज्योतिषां रवि अंशुमान मरीचि मरुतामस्मि नक्षत्राणाम अहं शशि। मैं आदित्यों में विष्णु हूँ, प्रकाशों में तेजस्वी सूर्य हूँ, मरुतों में मरीचि हूँ तथा नक्षत्रों में चंद्रमा हूँ। तो भगवान ने यहाँ प्रकाश में, मारुतों में, नक्षत्रों में और आदित्यों में बताया। तो 12 प्रकार के आदित्य कहे गए हैं। SrilaPrabhupada कहते हैं उनमें कृष्ण प्रधान है। ज्योतिपुंजों में सूर्य प्रमुख कहा गया है, इसलिए प्रकाश में तेजस्वी सूर्य, ब्रह्म संहिता में सूर्य को भगवान का तेजस्वी नेत्र कहा गया है। पचासों प्रकार की वायु अंतरिक्ष में प्रवाहमान है। इनमें से जो मरीचि है, जो वायु के प्रमुख अधिष्ठाता हैं, वो कृष्ण का प्रतिनिधित्व करते हैं। नक्षत्रों में रात्रि के समय चंद्रमा को सर्वप्रमुख नक्षत्र कहा गया है और वो कृष्ण का प्रतिनिधि है। तो चंद्रमा नक्षत्र है। आकाश में टिमटिमाने वाले तारे जो सूर्य प्रकाश को परावर्तित करके सूर्य से प्रकाश पाते हैं, तो इस प्रकार से सूर्य एक है, सूर्य के प्रकाश से चंद्रमा प्रकाशित है और अन्य नक्षत्र भी प्रकाशित हैं। तो चंद्रमा भी भगवान का प्रतिनिधि है, सूर्य भी भगवान का प्रतिनिधि है, आदित्यों में विष्णु प्रतिनिधि हैं और अपने पचासों प्रकार की वायु में मरीचि के रूप में भगवान कहते हैं मैं प्रतिनिधित्व करता हूँ। श्लोक संख्या 22 में वेदानां सामवेदोस्मि देवानामस्मि वासव इंद्रियाणां मनश्चास्मि भूतानामस्मि चेतना। मैं वेदों में सामवेद हूँ, देवों में स्वर्ग का राजा इंद्र हूँ, इंद्रियों में मन हूँ तथा समस्त जीवों में जीवनी शक्ति चेतना भी मैं हूँ। आत्मा भी भगवान है, परमात्मा का अंश आत्मा है। चेतना जीवनी शक्ति के रूप में स्वयं भगवान है। तो पदार्थों के संयोग से इसी प्रकार जब कहा जाता है ना कि ये शरीर में हाइड्रोजन है, कैल्शियम है, नाइट्रोजन, पोटेशियम और ऑक्सीजन, इन सब तत्वों से मिलकर ये शरीर बना है, ये पदार्थ है। पदार्थों के संयोग से चेतना शरीर नहीं खड़ा किया जाता। हम रोबोट खड़ा कर रहे हैं आज के वैज्ञानिक प्रगति के अनुसार आधुनिक जगत में, पर उनमें भी चेतना तत्व कहाँ है? वो भी कृत्रिम रूप से उनको प्रवाहित किया जा रहा है, उनमें प्रसारित किया जा रहा है। चेतना तत्व भगवान कहते हैं समस्त जीवों में जीवनी शक्ति चेतना मैं हूँ।
तो चेतना परम और शाश्वत है, ये किसी पदार्थों की संयोग से प्रस्फुटित नहीं की जा सकती। और वेदों में, इन देवों में और इंद्रियों में मन बहुत ही सरल प्रकार से हम समझ सकते हैं। प्रमुखता के रूप में जो अभिव्यक्ति है वो स्वयं अन्य और कोई नहीं, कृष्ण है। श्लोक संख्या 23 में कहते हैं, रुद्राणां शंकराश्चास्मि वित्तेशो यक्ष रक्षसां वसूनां पावकश्चास्मि मेरु शिखरिणाम अहम। मैं समस्त रुद्रों में शिव हूँ, यक्षों तथा राक्षसों में संपत्ति का देवता कुबेर हूँ, वसुओं में अग्नि हूँ और समस्त पर्वतों में मेरु हूँ। तो 11 रुद्र में शंकर शिव प्रमुख कहे गए हैं, भगवान के अवतार हैं। ब्रह्मांड के तमोगुण का भार, इसीलिए विकार, दधि विकार जब हम ब्रह्म संहिता में श्रवण करते हैं, ब्रह्मांड के तमोगुण का भार रुद्र महादेव शंकर आशुतोष पर है। यक्षों तथा राक्षसों का नायक कुबेर जिन्हें कहा गया है, जो देवताओं के कोषाध्यक्ष हैं, वो भगवान के प्रतिनिधि हैं। और मेरु पर्वत जो अपनी समृद्ध प्राकृतिक संपदा के लिए विख्यात है, स्कंद 5 श्रीमद् भागवतम में मेरु पर्वत के बारे में हम विस्तार से श्रवण करेंगे। उनके लिए भगवान कहते हैं कि पर्वतों में मैं मेरु हूँ। तत्पश्चात श्लोक संख्या 24 में कहा है, पुरोधसां च मुख्यं मां विद्धि पार्थ बृहस्पतिं सेनानीनामहं स्कंद सरसामस्मि सागर। हे अर्जुन, मुझे समस्त पुरोहितों में मुख्य पुरोहित बृहस्पति जानो। मैं ही समस्त सेना नायकों में कार्तिकेय हूँ और समस्त जलाशयों में मैं समुद्र हूँ। तो देवताओं के भी जो पुरोहित कहे गए हैं, हरे कृष्णा हरे कृष्णा। भगवान यहाँ श्लोक संख्या 24 में कह रहे हैं कि समस्त पुरोहितों में देवताओं में प्रमुख इंद्र थे और इंद्र देवताओं के प्रतिनिधि जो हैं वो भगवान कहते हैं वो मेरी विभूति हैं। उसके पश्चात देवताओं के जो प्रमुख हैं, जैसे इंद्र देवताओं में प्रधान राजा हो गए हैं, उस प्रकार से पुरोहितों में जो प्रमुख, जो देवताओं के गुरु कहे जाते हैं बृहस्पति, वो मैं हूँ। देवताओं की सेना के जो शिव और पार्वती के पुत्र स्कंद या कार्तिकेय कहे गए हैं, वो सभी सेनापतियों के प्रमुख हैं। भगवान कहते हैं सेनापतियों में प्रमुख कार्तिकेय मैं हूँ। समस्त जलाशयों में समुद्र सबसे बड़ा कहा गया है और कृष्ण की अपने इन स्वरूपों के द्वारा अपनी महानता को चिन्हित कराने का जीवों को प्रयास कर रहे हैं। स्मरण रहे कि भगवान इन सभी समूहों के प्रमुख के रूप में अपनी विभूति को अभिव्यक्त कर रहे हैं।
श्लोक संख्या 25 में कहा गया है, महर्षीणां भृगुअहं गिरामस्मे यकमक्षरं यज्ञानां जप यज्ञोऽस्मि स्थावराणां हिमालय। मैं महर्षियों में भृगु हूँ, वाणी में दिव्य ओमकार हूँ, समस्त यज्ञों में पवित्र नाम का कीर्तन जप तथा समस्त अचलों में मैं हिमालय हूँ। बहुत महत्व की बात है यहाँ पर। भगवान कहते हैं महर्षियों में जो ब्रह्मा जी ने विभिन्न बिल्कुल आरंभिक मानस पुत्र उत्पन्न किए थे, उनमें से भृगु सबसे शक्तिशाली। भृगु की कथा हम लोगों ने जब दक्ष प्रजापति का यज्ञ हो रहा था श्रीमद् भागवतम में, तब भी हमने भृगु ने भगवान की परीक्षा लेने की, ब्रह्मा विष्णु महेश में कौन श्रेष्ठ है, आकर भगवान ने वाणी से, यदि हमें स्मरण हो, मन से, वाणी से और कर्म से ब्रह्मा विष्णु महेश के प्रति अपराध किया है। ब्रह्मा के प्रति मन से, वाणी से शिव के प्रति और कर्म से भगवान के वक्षस्थल पर अपने पैर से प्रहार किया है। तो शक्तिशाली भृगु भगवान कहते हैं महर्षियों में मैं हूँ। वाणी में समस्त प्रकार की ध्वनियों में अर्थात ओमकार, ओमकार जो है मैं, मेरा ही रूप है। और सभी यज्ञों में यहाँ पर कहा गया है हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जो सर्वाधिक कृष्ण का सर्वाधिक शुद्ध रूप समस्त यज्ञों में पवित्र नाम मैं हूँ। समस्त अचलों में, क्योंकि पर्वत के बारे में वहां पर मेरु का उल्लेख हुआ है, पर कथा आती है हमारे पुराणों में मेरु कभी कभी सचल होता है, मेरु चलते थे। ऐसे ही देवर्षि नारद के मित्र पर्वत मुनि के लिए भी कहा गया है कि वो चलायमान थे। तो मेरु पर्वत सचल में कहा जाता है, अचल में हिमालय पर्वत का उल्लेख किया गया है। तो हिमालय अचल में संसार का सबसे बड़ा जो पर्वत हिमालय, उन्हीं का स्वरूप कहा गया है। किसका? पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण का। श्लोक संख्या 26 में भगवान कहते हैं अश्वत्थ सर्ववृक्षाणां देवर्षीणां च नारद गंधर्वाणां चित्ररथ सिद्धानां कपिलो मुनि। मैं समस्त वृक्षों में अश्वत्थ वृक्ष हूँ और देवर्षियों में नारद हूँ। मैं गंधर्वों में चित्ररथ हूँ और सिद्ध पुरुषों में कपिल मुनि हूँ। इन सब का नाम हमने कहीं ना कहीं विभूतियों के रूप में सुना है, पर भगवान प्रधान विभूति के रूप में इनमें व्यक्त करते हैं स्वयं को। ये अपने श्रीमुख से यहाँ पर भगवान स्वयं बता रहे हैं। तो अश्वत्थ वृक्ष अध्याय 15 में भी इसका उल्लेख आएगा अभी भगवत गीता में। भगवान कहते हैं सबसे सुंदर और ऊंचे इस वृक्ष में जिसकी सनातन धर्म में नियम पूर्वक पूजा करने की पद्धति है, वो मैं हूँ। देवताओं में नारद मुनि, पूरे विश्व भर में सबसे बड़े भक्त माने जाते हैं देव ऋषियों में, तो वो पूजित होते हैं सभी के सुहृदय हितैषी के रूप में, भक्त के रूप में कृष्ण का स्वरूप है वो। और भगवान कहते हैं वो मैं स्वयं हूँ। गंधर्व ऐसे निवासी जो गंधर्व लोक में निवास करने वाले प्राणी होते हैं, जो बहुत अच्छा गाते हैं। गंधर्वों के साथ, यक्षों के साथ हमने ध्रुव के संघर्ष का उल्लेख श्रीमद् भागवतम में श्रवण किया है, जब सुरुचि के पुत्र उत्तम का एक यक्ष द्वारा वध कर दिया जाता है, तब वहां पर हमने इस कथा को सुना है। तो गंधर्व लोक के जो निवासी हैं उनमें चित्ररथ सर्वश्रेष्ठ गायक कहे जाते हैं, कृष्ण कहते हैं वो मैं हूँ। और सिद्ध लोक के वासियों में, सिद्ध पुरुषों में देवहूति के पुत्र कपिल मुनि, स्कंद 3 में जिनका वर्णन आता है, जिन्होंने सांख्य शास्त्र को लिखित किया, भगवान के अवतार माने जाते हैं, वो कृष्ण के प्रतिनिधि हैं। तत्पश्चात श्लोक संख्या 27 में भगवान कह रहे हैं, उच्चैश्रव समश्वानां विद्धि माममृतोद्भवम् ऐरावतं गजेन्द्राणां नराणां च नराधिपम्। घोड़ों में मुझे उच्चैश्रवा जानो, जो अमृत के लिए समुद्र मंथन के समय उत्पन्न हुआ था। गजराजों में मैं ऐरावत हूँ तथा मनुष्यों में मैं राजा हूँ। तो समुद्र मंथन की कथा हम सबको पता है, एक से एक वहां पर रत्न और ऐश्वर्य का उद्भव होने से पहले कालकूट नामक विष भी निकला था। तो वहां का उल्लेख करते हुए कहते हैं अमृत और विष दोनों का जब प्राप्ति हुआ है समुद्र मंथन में, उस समय अमृत के साथ जो अन्य जीव उत्पन्न हुए उसमें उक्षैश्रवा नामक घोड़ा भी था, ऐरावत नामक हाथी भी था, और ये दोनों अमृत के साथ उत्पन्न हुए। इनका विशेष महत्व कहा जाता है, ये कृष्ण के प्रतिनिधि हैं। मनुष्यों में राजा कृष्ण का प्रतिनिधि कहा गया है। जैसे कृष्ण ब्रह्मांड के पालक हैं, अपने दैवीय गुणों के कारण नियुक्त किए गए राजा को भी राज्य के पालनकर्ता के रूप में भगवान का प्रतिनिधि कहा गया। जैसे युधिष्ठिर हो गए, परीक्षित हो गए, भगवान राम अपने स्वरूप में राजा में के रूप में अपने आप को स्थापित करते हैं। तो राजतंत्र की पद्धति वास्तव में भगवान का प्रतिनिधित्व करती है, इसलिए राजा के आचरण से प्रजा अपने लिए मार्गदर्शन ग्रहण करती है। तो ये सभी भगवान के प्रतिनिधि बताए गए हैं। उसके पश्चात श्लोक संख्या 28 में कहते हैं, आयुधा नाम हम वज्रम धेनु नामस्मि कामधुक् प्रजनश्चास्मि कंदर्प सर्पाणामस्मि वासुकी। मैं हथियारों में वज्र हूँ, गायों में सुरभि हूँ, संतति उत्पत्ति के कारणों में प्रेम का देवता कामदेव तथा सर्पों में मैं वासुकी हूँ। तो वज्र बहुत ही बलशाली हथियार है, SrilaPrabhupada लिखते हैं। हम सबको भी वज्र की कथा भी श्रीमद् भागवतम में आएगी। वृतासुर के साथ संघर्ष में वज्र की कथा आती है और ये कृष्ण की शक्ति का प्रतीक है। वैकुंठ लोक में स्थित कृष्ण लोक की सभी गायें जिन्हें कामधेनु की श्रेणी में रखा जाता है, उनमें सुरभि को सर्वश्रेष्ठ कहा गया है। कंदर्प का अर्थ होता है काम वासनाएं, इच्छाएं, उसमें इंद्रिय तृप्ति के लिए संभोग करने की जो स्थिति कही जाती है उसमें है। पर इनमें से कोई भी भगवान का प्रतिनिधित्व नहीं कर रही है। भगवान यहाँ पर वर्णन आया है जब भगवत प्राप्ति के लिए अच्छी संतान की कामना से संभोग किया जाता है तो उसे कंदर्प कहा जाता है और वो कृष्ण का प्रतिनिधित्व करते हैं। श्लोक संख्या 29 में कहा है, अनंतश्चास्मि नागानां वरुणो यादसामहं पितॄणामर्यमा चास्मि यमः संयमतामहम्। अनेक फणों वाले नागों में मैं अनंत हूँ और जलचरों में वरुण देव हूँ। मैं पितरों में अर्यमा हूँ और नियमों के निर्वाहकों में मैं मृत्युराज यम हूँ। तो अनंत फन वाले अनंत शेष भगवान कहते हैं वो मैं हूँ। जलचरों में वरुण देव प्रधान हैं, ये भी कृष्ण का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। पितृलोक के अधिष्ठाता अर्यमा है। दक्ष के यज्ञ के समय हमने अर्यमा के बारे में सुना था, अर्यमा को आहुति देने के बारे में श्रवण किया था। भगवान कहते हैं वो मैं हूँ। और नियमों के निर्वाहकों में जो इस जगत में जीव हैं, दंड अपराध कार्य करते हैं और उन्हें दंड प्रदान करने में जो यम प्रमुख हैं, जो पृथ्वी के निकटवर्ती लोक में ही रहते हैं, वहां जहां मृत्यु के बाद पापी जीवों को ले जाया जाता है, वो यमराज मैं स्वयं हूँ। श्लोक संख्या 30 में कहते हैं भगवान, प्रहलादाश्चास्मि दैत्यानां कालः कलयतामहं मृगाणां च मृगेन्द्रोऽहं वैनतेयश्च पक्षिणां। दैत्यों में मैं भक्तराज प्रहलाद हूँ, दमन करने वालों में काल हूँ, पशुओं में सिंह हूँ तथा पक्षियों में मैं गरुड़ हूँ। तो दैत्यों में प्रहलाद से अतिरिक्त श्रेष्ठ कोई भक्तराज जो प्रहलाद हमारे जिनकी कथा हम जानते हैं, उनसे श्रेष्ठ कोई दैत्य हो नहीं सकता। दिति और अदिति की कथा हमने श्रवण की है, हिरण्यकशिपु और हिरण्याक्ष के जन्म के बारे में सुना है। तो अदिति से देवता उत्पन्न हुए हैं। SrilaPrabhupada यहाँ स्मरण कराते हैं हमें, अदिति के पुत्र आदित्य कहलाते हैं और दिति के पुत्र हिरण्यकशिपु और हिरण्याक्ष हुए हैं। और हिरण्याक्ष के वध के पश्चात हिरण्यकशिपु तपस्या करने गए हैं। हिरण्यकशिपु की पत्नी कयाधु के पुत्र के रूप में प्रहलाद महाराज का जन्म हुआ है। अपने जन्म से ही वो परम भक्त थे, दैवी गुणों के कारण वे कृष्ण के प्रतिनिधि माने जाते हैं। उसके पश्चात दमन करने वालों में, दमन करने की अर्थात इस जगत में दंड देने की अनेकों विधाएं हैं, लेकिन सबसे प्रबल विधा क्या है? स्वयं काल है। क्योंकि काल इस संसार की हर वस्तु को क्षीण कर देता है और भगवान कहते हैं काल मेरा प्रतिनिधित्व करता है। स्कंद 3 श्रीमद् भागवतम में हमने काल के बारे में श्रवण किया है। उसके पश्चात पशुओं में सिंह सबसे शक्तिशाली कहा गया है, भगवान कहते हैं वो मेरा प्रतिनिधित्व करता है। और पक्षियों के लाखों प्रकारों में से भगवान विष्णु का वाहन गरुड़, भगवान कहते हैं वो सबसे महान है, वो मेरा प्रतिनिधित्व कर रहा है। तो ये विभूतियां हैं, प्रमुख प्रमुख तत्व के रूप में कैसे भगवान उपस्थित हैं। श्लोक संख्या 31 में पवनः पवतामस्मि रामः शस्त्रभृतामहं झषाणां मकरश्चास्मि स्रोतसामस्मि जाह्नवी। समस्त पवित्र करने वालों में मैं वायु हूँ, शस्त्रधारियों में राम, मछलियों में मगर तथा नदियों में मैं गंगा हूँ। तो मगर सबसे बड़ा जलचर कहा गया है और मनुष्य के लिए घातक कहा गया है। मगर कृष्ण का प्रतिनिधित्व करता है, माता सरस्वती का वाहन कहा गया है मगर। इसके अतिरिक्त शस्त्रधारियों में सर्वश्रेष्ठ मेरा ही दशावतार स्वरूप श्री राम, वो मैं हूँ। पवित्र करने वालों में वायु हूं मैं। वायु की सुगंधी और दुर्गंधी दूर दूर तक वातावरण को अपवित्र कर देती है और पवित्र कर देती है, जिस प्रकार की सुगंधी और दुर्गंधी होती है। नदियों में भगवान ने स्वयं को गंगा कहा है। तो गंगा में स्नान करने से समस्त प्रकार के पाप समाप्त हो जाते हैं। हम सभी को ये लोक विधा पता है। श्लोक संख्या 32 में कहते हैं भगवान, सर्गाणामादि अंतश्च मध्यम चैवहम अर्जुन आध्यात्म विद्या विद्यानां वादः प्रवदताम अहम। सर्गाणामादि अंतः च मध्यम च एव अहम अर्जुन आध्यात्म विद्या विद्यानां वादः प्रवदताम अहम। हे अर्जुन, मैं समस्त सृष्टियों का आदि, मध्य तथा अंत हूँ। मैं समस्त विद्याओं में आध्यात्म विद्या हूँ और तर्क शास्त्रियों में मैं निर्णायक सत्य हूँ। तर्कशास्त्र कहाँ समाप्त हो जाता है? जहाँ निर्णायक सत्य पर सभी की एकमति हो जाती है। तो सृष्टियों में जितनी भी प्रकार की सृष्टियां हों, सबका इस भौतिक तत्व की सृष्टि में सृजन होता है, संचालन होता है और अंत होता है। और भगवान कहते हैं ये समस्त सृष्टि के आदि, मध्य तथा अंत मैं स्वयं हूँ। उसी प्रकार उच्च विद्या की बात की जाए, ज्ञान के अनेक ग्रंथ कहे गए हैं। चारों वेद, छह वेदांग, वेदांत सूत्र, तर्क ग्रंथ, धर्म ग्रंथ, पुराण, उपनिषद, आरण्यक, ब्रह्म, अनेकों प्रकार की संहिताएं। भगवान कहते हैं आध्यात्म विद्या इनमें से ये जो 14 प्रकार के ग्रंथ कहे गए हैं, SrilaPrabhupada लिखते हैं इनमें से आध्यात्म विद्या संबंधी ग्रंथ वेदांत सूत्र विशेष रूप से जिसे कहा गया है, जो भगवत गीता है, उसे एक भगवान कहते हैं वो मैं हूँ, मेरा स्वरूप है वो। इसी प्रकार तर्क शास्त्रियों में विभिन्न प्रकार के तर्क होते हैं। प्रमाण द्वारा तर्क देना, विपक्ष द्वारा समर्थन करना जिसे जल्प कहा जाता है, प्रतिद्वंदी को हराने का प्रयास मात्र वितंडा कहा गया है, और वास्तविक निर्णय वाद कहलाता है। पर भगवान कहते हैं निर्णयात्मक शास्त्रार्थ में भी निर्णयात्मक जो सत्य है वो मेरा प्रतिनिधित्व है। तो तर्क के अनेकों प्रकार कहे गए हैं, प्रमाण द्वारा, जल्प द्वारा, वितंडा द्वारा, वाद द्वारा, पर अंतिम निर्णयात्मक सत्य जो है वो वास्तव में भगवान कहते हैं मैं स्वयं हूँ। उसके पश्चात श्लोक संख्या 33 में भगवान ने कहा है, अक्षराणामकारोऽस्मि द्वंद्व समासिकस्य च अहमेवाक्ष्य कालो धाताहं विश्वतो मुख। अक्षरों में मैं आकार हूँ और समासों में द्वंद्व समास हूँ। मैं शाश्वत काल भी हूँ और सृष्टाओं में मैं ब्रह्मा हूँ। अक्षरों में बिल्कुल मूलभूत आरंभिक जो संस्कृत अक्षरमाला का प्रथम अक्षर जहां से वैदिक साहित्य का शुभारंभ होता है, वो आकार भगवान कहते हैं मैं हूँ। आकार के बिना वास्तव में यदि हम ध्यान दें तो किसी स्वर का उच्चारण नहीं हो सकता। हर अक्षर के उच्चारण में आकार आता है, तो वो आरंभिक आदि स्वर भगवान कहते हैं मैं हूँ। इसी प्रकार संस्कृत में समासिक शब्द कहे गए हैं। समासिक का अर्थ होता है जो समासिक में भी प्रकार है, द्वंद्व प्रकार का गया, जैसे अच्छा बुरा, हानि लाभ, सीताराम, जो शब्दों के द्वंद्व के रूप में कहे गए हैं। तो समासिक दोहरे शब्द वाले जो द्वंद्व कहे गए हैं उसमें भगवान कहते हैं वो द्वंद्व मैं हूँ। सभी प्रकार के समासों में द्वंद्व मैं हूँ। तो ये साहित्य अलंकार की भाषा में भगवान अपने आप को उद्भूत कर रहे हैं। और सबको मारने में काल सर्वोपरि है। भगवान कहते हैं शाश्वत काल भी मैं ही हूँ। इनके पश्चात सृष्टि के सृजन करने में चतुर्मुख ब्रह्मा प्रधान कहे गए हैं और वो भगवान श्री कृष्ण का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो ये क्रमशः चले जा रही हैं सारी विभूतियां भगवान की। श्लोक संख्या 34 में भगवान ने कहा है, मृत्यु सर्वहर चाहम उद्भव च भविष्यताम कीर्ति श्रीवाक च नारीणाम स्मृति मेधा धृति क्षमा। मैं सर्वभक्षी मृत्यु हूँ और मैं ही आगे आने वालों को उत्पन्न करने वाला हूँ। स्त्रियों में मैं कीर्ति, श्री, वाक, स्मृति, मेधा, धृति तथा क्षमा हूँ। सर्वभक्षी मृत्यु, सब कुछ मनुष्य जन्म लेने के बाद से जब तक क्षण क्षण हर क्षण मृत्यु हमारा भक्षण कर रही है। ये केवल अंतर की बात है कि जब वो पूरा भक्षण कर लेती है तब हम कहते हैं कि मृत्यु आ गई है। मृत्यु वास्तव में जीवों का हर क्षण भक्षण कर रही है। जो अंतिम आघात है, जहां उसके पश्चात जीवन की कोई रेखा नहीं बचती तब हम कहते हैं कि मृत्यु है। पर विचार करें तो मृत्यु हर क्षण हमारा भक्षण कर रही है। भगवान कहते हैं वो मृत्यु मैं स्वयं हूँ। उसी प्रकार विकास की बात करें, देह के परिवर्तन की बात करें, जन्म से लेकर जो वृद्धि क्रम आरंभ होता है और प्रौढ़ावस्था से पहुंचते हुए जरा से लेकर वो अंत समय जो जिसे हम मृत्यु कह रहे हैं, उस परिवर्तन का साक्षी भगवान कहते हैं मैं स्वयं हूँ। इसके पश्चात भगवान स्त्रियों में जो 7 ऐश्वर्य कहे गए हैं, जो वो वास्तव में स्त्रीवाचक कहे गए हैं, कीर्ति, श्री, वाक शक्ति। कीर्ति अर्थात यश, श्री अर्थात धन की उपलब्धता, धन अर्थात द्रव्य की उपलब्धता कही गई है, वाक बोलने की, स्मृति स्मरण रखने की, मेधा बुद्धि, धृति धैर्य और क्षमा, ये सभी या कुछ कुछ मनुष्यों में कम या ज्यादा उपलब्ध होते हैं। तो भगवान कहते हैं ये सभी वास्तव में मेरा प्रतिनिधित्व करते हैं। श्लोक संख्या 35 में भगवान ने कहा है, बृहत् साम तथा सामना नाम गायत्री छंद सामहम मासानाम मार्गशीर्षोहम ऋतूनाम कुसुमाकर। मैं सामवेद के गीतों में बृहत साम हूँ, छंदों में गायत्री हूँ, समस्त महीनों में मैं मार्गशीर्ष हूँ तथा समस्त ऋतुओं में फूल खिलाने वाली बसंत ऋतु हूँ। तो वेदों में सामवेद है, भगवान बता चुके हैं। सामवेद विभिन्न देवताओं द्वारा गाए जाने वाले गीतों का संग्रह कहा गया और इन गीतों में, सामवेद के इन गीतों में बृहत साम नाम का जो गीत है अर्धरात्रि में गाया जाता है। SrilaPrabhupada कहते हैं इसकी ध्वनि अत्यंत सुमधुर होती है और भगवान कहते हैं वो मैं स्वयं हूँ। इसी प्रकार संस्कृत में जितने भी काव्य हैं वो एक निश्चित विधान, एक लय है, एक सुर है, एक ताल है, उसके अनुसार गाए जाते हैं, मनमाने तरीके से नहीं गाए जाते। तो इन नियमित काव्यों में, गायन में गायत्री मंत्र है और गायत्री मंत्र इसीलिए वास्तव में सुपात्र को दिया जाता है। आजकल सभी हमको लगता है कि हमने पढ़ लिया, पुस्तकों से पढ़ के यदि कोई ज्ञानी होता तो चिकित्सक बन के वो शल्य चिकित्सा कर सकता था, सर्जरी कर सकता था पुस्तकों से पढ़ के, पर उसको वैसी व्यवस्था नहीं होती। शास्त्र में भी उसी प्रकार पहले ISKCON में भी, अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ में भी SrilaPrabhupada ने जो व्यवस्था स्थापित की है सनातन धर्म की, उसमें पहले नाम दीक्षा दी जाती है और नाम दीक्षा के द्वारा जब जीव भक्ति और भक्तिमय कार्य सेवा में तत्पर हो जाता है, उसके पश्चात ब्राह्मण दीक्षा दी जाती है। तो गायत्री मंत्र ब्राह्मण दीक्षा में अन्य मंत्रों के साथ, अन्य और भी मंत्र होते हैं, उसके साथ गायत्री मंत्र प्रदान किया जाता है। इसलिए भगवान यहाँ पर कह रहे हैं काव्य में, नियमित काव्य में मैं गायत्री मंत्र हूँ और सभी जो सुपात्र ब्राह्मणों द्वारा गायन किया जाता है वो सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है। श्रीमद् भागवतम में भी गायत्री मंत्र का उल्लेख हुआ है। तो वास्तव में विशेष रूप से ये ईश्वर साक्षात्कार के निमित्त होता है, ये परमेश्वर का स्वरूप है। आध्यात्म में उन्नत लोगों के द्वारा इस मंत्र का जाप किया जाना चाहिए और जब उन्हें इस प्रकार सफलता प्राप्त होती है तो SrilaPrabhupada लिखते हैं वो भगवान के दिव्य धाम में प्रविष्ट होते हैं। तो गायत्री मंत्र गाने की एक आधारभूत योग्यता होती है और वो योग्यता यहाँ पर कहा गया है, मनुष्य को पहले सिद्ध पुरुष के गुण या भौतिक प्रकृति के नियमों के अनुसार सात्विक गुण प्राप्त करने होते हैं, उसके पश्चात वो गायत्री मंत्र को धारण कर सकता है। तो गायत्री मंत्र को वास्तव में ब्रह्म का नाद अवतार माना जाता है और ब्रह्मा जी इसके गुरु है। शिष्य परंपरा में, गुरु शिष्य परंपरा में ये आगे बढ़ता है। ब्रह्मनाद कहा जाता है गायत्री मंत्र को और उसके पश्चात गुरु शिष्य परंपरा में इसे आगे प्रवाहित किया जाता है। तो ब्राह्मण दीक्षा जब गुरु द्वारा दी जाती है तो जीव को सात्विक वृत्ति में स्थिर माना जाता है भौतिक नियमों के अनुकूल, तब उसे गायत्री मंत्र की दीक्षा दी जाती है। उसके पश्चात मासों में अगहन, जो मार्गशीर्ष महीना कहा गया है, उसे सर्वश्रेष्ठ कहा गया है। और बसंत ऋतु को, जिसमें न बहुत अधिक गर्मी है, न सर्दी है, न किसी प्रकार की निराशाजनक वायु प्रवाहित हो रही हो, जहाँ बसंत की अनेकों लीलाएं हैं। बसंत की लीलाएं हमारे राजा महाराजाओं के लिए हैं, भगवान श्री कृष्ण की श्रीमद् भागवतम में कही गई हैं। तो ऋतुओं में बसंत है भगवान कहते हैं और महीनों में मार्गशीर्ष मेरा प्रतिनिधित्व करता है। उसके पश्चात श्लोक संख्या 36 में कह रहे हैं भगवान, द्यूतं छलयतामस्मि तेजस तेजस्विनामहं जयो अस्मि व्यवसायोस्मि सत्वं सत्ववतामहं। मैं छलियों में जुआ हूँ और तेजस्वियों में तेज हूँ, मैं विजय हूँ, साहस हूँ तथा बलवानों का बल हूँ। तो अनेक प्रकार की छल की प्रवृत्ति जीवों में होती है, छल कपट, उनमें द्यूत क्रीड़ा को सर्वोपरि कहा गया है। पूरा पूरा साम्राज्य हार गए हैं। नल दमयंती की कथा में आती है द्यूत क्रीड़ा इसी महाभारत में, और युधिष्ठिर महाराज के साथ की द्यूत क्रीड़ा दो दो बार की क्रीड़ा आती है। तो छलियों में भगवान कहते हैं द्यूत क्रीड़ा सर्वोपरि है और वो मेरा प्रतिनिधित्व करती है। मनुष्यों में भी यदि देखा जाए तो सामान्य पुरुष की अपेक्षा कृष्ण किसी भी रूप में कहे जा सकते हैं। हमें जब भगवान राम और भगवान कृष्ण के गुणों का वर्णन कहा जाए तो कहा जाता है भगवान राम 13 कला अवतार है और भगवान कृष्ण 16 कला अवतार कहे गए। तो कहा जाता है वो कौन से गुण है भगवान में जिसकी वजह से उन्हें 16 गुण गुणों का कलावतार पूर्ण, एते चांस कला पूर्ण कृष्णस्तु भगवान स्वयं। तो वहां पर कहा गया है कि भगवान सबसे बड़े कपटी हैं कृष्ण के रूप में। और कपटी का अर्थ नकारात्मकता में नहीं कहा गया, कपटी का अर्थ कहा गया है भगवान शायद कृष्ण के रूप में जब आते हैं तो वो दुनिया के शायद पहले ऐसे व्यक्ति होंगे, पहले ऐसे चोर होंगे जिनके लिए लोग प्रार्थना करते हैं कि वो आए हमारे घर में चोरी करें। और भगवान के लिए तो हमारे आचार्यों ने गीत बनाया है, चौराष्टकम। भगवान हमारे अंदर से हमारी अज्ञान का, प्रमाद का, अनिद्रा का, इन सब तत्वों का हरण कर लेते हैं, तो चुरा लेते हैं। तो इसलिए कपटी में भी अगर कोई ऐसी ऐसी कथाएं हैं शास्त्रों में कि अगर कोई नकली में भी भगवान की पूजा करने का बहाना करता है तो भगवान उसे वास्तविक रूप से अपना दास, शाश्वत प्रेम भक्ति प्रदान करते हैं। इसलिए यहाँ पर SrilaPrabhupada लिखते हैं, परमेश्वर के रूप में कृष्ण किसी भी सामान्य पुरुष की अपेक्षा अधिक कपटी, छल करने वाले हो सकते हैं। यदि कृष्ण किसी से छल करने की सोच लेंगे तो कोई उनसे पार नहीं पा सकता। छोटी छोटी कथाएं आती हैं यहाँ पर। एक व्यक्ति, आचार्य इसे हास परिहास में व्यक्त करते हैं। एक व्यक्ति जो मंदिर में प्रवेश करता है ये सोचकर, क्योंकि उसने भगवान से कहा था, यदि उसने कुछ प्रार्थना की थी, मांगा था और भगवान ने पूरा किया था, उसने प्रवेश किया मंदिर में तो सोचा कि 100 रुपए भगवान को वो चढ़ाएगा। जब मंदिर में कार्यक्रम समाप्त हुआ, पूजा पाठ के पश्चात इतनी सारी भीड़ देखकर उसके मन में विचार आया, बार बार मंदिर आना है, एक बार में ही 100 रुपए नहीं चढ़ाता हूँ, धीरे धीरे आता रहूंगा तो चढ़ाता रहूंगा। तो उसने विचार करके सोचा कि वो 10 रुपए चढ़ा देगा और इस प्रकार बार बार आके वो 100 रुपए कर लेगा। और जब वास्तव में जो आरती का दीपक है, थाली है, वो जा रही थी, तब उसने सोचा कि इतना व्यस्त है यहाँ पर माहौल, कौन मुझे देख रहा है। तो उसने एक का सिक्का निकाला, जबकि कथा बताई गई है तब है, उसको 10 पे भी हम समेट सकते हैं। तो उन्होंने वो रुपए डाल दिए भगवान की थाली में, 1 रुपए कहिए चाहे 10 रुपए कहिए। और फिर जैसे जैसे आरती की थाली बढ़ रही थी, भीड़ बढ़ रही थी, उसी के साथ वो उस भाव में लगा रहा। तब तक पीछे से किसी ने कंधे पर उसको थपथपाया और एक 100 का नोट पकड़ाया। और व्यक्ति को लगा कि ये आरती की थाली में देने के लिए, उसने उठा के वो नोट भी दे दिया। बाद में उस व्यक्ति ने कहा कि जब आप अपने जेब से पैसे निकाल रहे थे, रुपए निकाल रहे थे, तब ये आपका ही 100 का नोट था जो गिर गया था, वो मैंने आपको देने के लिए उठा के आपको पीछे से थपथपाया था। तो कृष्ण छलियों में सबसे बड़े छली हैं। हम भगवान के साथ कोई यदि यदि हम संकल्प लें तो हमें प्रयास करना चाहिए कि हम पूरा कर सकें, चाहे वो नाम जप का संकल्प हो, चाहे वो द्रव्य दान का संकल्प हो। अपनी ओर से हमें प्रार्थना करनी चाहिए कि भगवान, हम संकल्प लेने में महानता नहीं है, संकल्प पूरा कर सके हमें ऐसी बुद्धि दीजिए। तो यहाँ पर कहा गया छलियों में सबसे जुआ भगवान विजय हूँ, साहस हूँ और बलवानों का बल हूँ। तो छलिए के बाद उसके पश्चात तेजस्वियों के तेज कहे गए हैं भगवान में। भगवान साहसी और कर्मठों में सर्वाधिक साहसी और कर्मठ कहे गए हैं। जब तक भगवान इस धराधाम में थे कोई उन्हें बल से हरा नहीं सकता था। और बल का क्या ही कहना, 7 वर्ष के बालक ने गोवर्धन पर्वत को उठा लिया था। तो ना तो कोई उन्हें छल से हरा सकता है, कहने का भाव यह है ना भगवान को कोई छल में हरा सकता है, ना तेज में हरा सकता है, ना विजय में हरा सकता है, ना साहस में हरा सकता है और ना ही बल में हरा सकता है। तो श्लोक संख्या 36 इस प्रकार से भगवान के ऐश्वर्य की इन 4-5 विभूतियों को एक साथ इस क्रिया विशेषण के साथ प्रस्तुत कर रहे हैं। श्लोक संख्या 37 में वृष्णीनां वासुदेवोस्मि पांडवानां धनंजय मुनीनामपि अहं व्यास कवीनामुशना कवि। मैं वृष्णिवंशियों में वासुदेव और पांडवों में अर्जुन हूँ। मैं समस्त मुनियों में व्यास तथा महान विचारकों में उष्णा हूँ। तो वृष्णिवंशी भगवान आदि भगवान है और बलदेव के रूप में, बलराम के रूप में वो अपना निकटतम अंश विस्तार करते हैं। और दोनों कृष्ण और बलराम कहाँ उत्पन्न होते हैं? वसुदेव के पुत्र रूप में उत्पन्न होते हैं। तो इसलिए SrilaPrabhupada कहते हैं यहाँ पर दोनों को वासुदेव कहा जा सकता है। दूसरी दृष्टि ये है कि कृष्ण कभी वृंदावन नहीं त्याग करते, तो उनके जितने भी रूप अन्यत्र पाए जाते हैं वे उनके विस्तार स्वरूप हैं और वासुदेव कृष्ण के निकटतम अंश विस्तार हैं, वो कृष्ण से भिन्न नहीं है। तो इसलिए यहाँ पर वासुदेव शब्द का अर्थ बलदेव बलराम समस्त अवतारों के उद्गम के रूप में स्वयं वासुदेव एकमात्र उद्गम भगवान अपने आप को अभिव्यक्त करते हैं। उसके पश्चात भगवान कहते हैं पांडवों में मैं अर्जुन हूँ, धनंजय समस्त पुरुषों में श्रेष्ठतम नर नारायण के रूप में भगवान उनके साथ एक और विस्तार स्वरूप में रहते हैं। मुनियों में, वैदिक ज्ञान में, पटु विज्ञानों में, विद्वानों में उन्होंने स्वयं को व्यासदेव कहा है, जिन्होंने कलयुग में लोगों को ज्ञान, कथा, श्रवण, स्मरण अपनी मौलिकता के साथ रहे, इसलिए अनेकों प्रकार के शास्त्रों का सृजन किया है। कविगण किसी भी विषय को बारीक से बारीक भाव, सूक्ष्म से सूक्ष्म अभिव्यक्ति के साथ व्यक्त करने में समर्थ होते हैं। और जो शुक्राचार्य असुरों के राजा गुरु कहे गए हैं, क्षमा कीजिए, असुरों के गुरु शुक्राचार्य, उनका वास्तविक नाम उशना है। तो वो कहते हैं कवियों में मैं उशना अर्थात शुक्राचार्य जो असुरों के गुरु हैं वो हूँ। वे अत्यधिक बुद्धिमान दूरदर्शी थे और वो वास्तव में कृष्ण के ऐश्वर्य के दूसरे स्वरूप हैं। तो एक तरीके से देखा जाए तो देवताओं के गुरु पुरोहित के रूप में बृहस्पति भी भगवान है और दानवों के असुरों के गुरु उष्णा के रूप में, कवि के रूप में भी स्वयं पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान है। तो ये अतिशयोक्ति नहीं है जब भगवान कहते हैं समस्त कारणों का कारण मैं हूँ, क्योंकि वास्तव में भगवान के अतिरिक्त इस जगत में और किसी वस्तु व्यक्ति स्थिति का अस्तित्व ही नहीं है। श्लोक संख्या 38 में दंडो दमयतामस्मि नीति अस्मि जिगीषिताम मौनम चैवास्मि गुह्यानाम ज्ञानम ज्ञानवतामहम। अराजकता को दमन करने वाले समस्त साधनों में से मैं दंड हूँ और जो विजय के आकांक्षी हैं उनकी मैं नीति हूँ। रहस्यों में मैं मौन हूँ और बुद्धिमानों में मैं ज्ञान हूँ। ये चार बहुत महत्व के हमारे व्यवहारिक जीवन में भी हम देख सकते हैं कि किसी भी प्रकार से दमन करने के अनेक साधन हैं, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण होता है वो है दंड। और दंड में भगवान कहते हैं वो स्वयं मैं हूँ। किसी भी क्षेत्र में विजय करने की जो आकांक्षा के लिए सबसे पहले स्ट्रेटजी चाहिए होती है, नीति चाहिए होती है। तो विजय की आकांक्षा करने वाली अनेक साधनों में जो आकांक्षी है उनके लिए नीति मैं हूँ। उसके पश्चात सुनने, सोचने, ध्यान करने की गोपनीय क्रियाओं में मौन रहना अत्यंत महत्वपूर्ण है। मौन रहने से जीव अपने आप को एकात्म केंद्रित कर पाता है। और भगवान कहते हैं रहस्यों में इस प्रकार इन सब गोपनीय रीतियों में सोचना, सुनना, ध्यान करना, ये सब हमें दिखते नहीं है। इनमें सबसे गोपनीय रीति क्या है? मौन, वो मैं हूँ। और उसके पश्चात कहते हैं बुद्धिमानों में मैं ज्ञान हूँ। ज्ञान क्या है? जो पदार्थ और आत्मा, ज्ञानी किसे कहा गया? जो पदार्थ और आत्मा में भेद कर सके, भगवान की परा और अपरा शक्ति का अंतर जान सके। और भगवान कहते हैं ऐसा ज्ञान साक्षात कृष्ण मैं स्वयं हूँ। तो बुद्धिमानों में ज्ञान, रहस्यों में मौन हूँ, नीतियों में विजय की आकांक्षियों के लिए नीतियां मैं हूँ। और भगवान इस प्रकार क्रम में आगे बढ़ते हुए श्लोक संख्या 39 में कहते हैं यच्चापि सर्वभूतानां बीजं तत् अहम् अर्जुन न तदस्ति विना यत् स्यात् मया भूतं चराचरम्। यच्चापि सर्वभूतानां बीजं तत् अहम् अर्जुन न तदस्ति विना यत् स्यात् मया भूतं चराचरम्। यही नहीं है अर्जुन, मैं समस्त सृष्टि का जनक बीज हूँ। ऐसा चर तथा अचर कोई भी प्राणी नहीं है जो मेरे बिना रह सके। तो बीज प्रदाता पिता भगवान स्वयं है और कृष्ण के बिना वास्तव में किसी भी सोचने, जहां तक मनुष्य की मस्तिष्क की सीमा सोच सकती है, अस्तित्व की कोई कल्पना ही नहीं है। तो जो कुछ कृष्ण की शक्ति पर आधारित नहीं है वो वास्तव में माया है, अर्थात वह वो नहीं है जो वो दिख रहा है। तो जो कुछ है वो स्वयं भगवान है। जो कुछ भ्रमित अवस्था में कृष्ण की अनुपस्थिति में हमें दिख रहा है वो माया है और वो वास्तव में शाश्वत नहीं है। श्लोक संख्या 40 में तो इस प्रकार 12 से, क्षमा कीजिए, 19 से लेके 39 तक भगवान ने अपनी विभूतियों का वर्णन किया है और इनको एक प्रयास है यहाँ पर संक्षिप्त क्रम में दिखाने का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर करीब करीब ये 82 विभूतियों का वर्णन है। मैंने यहाँ पे पुनः गिनने का प्रयास किया क्योंकि संख्या में कहने में और जैसे 7 तो कीर्ति, श्री, वाक, स्मृति, मेधा, धृति, क्षमा, इनको एक साथ कहने में इस प्रकार से आदि, मध्य, अंत ये यहाँ पर 3 हो जा रहे हैं। तो इस प्रकार से ये करीब करीब 82 विभूतियां जाती हैं भगवान की और भगवान यहाँ पर उनका उल्लेख कर रहे हैं। उसके पश्चात श्लोक संख्या 40 में अब भगवान रुकते हैं और अर्जुन को कहते हैं, नान्तो अस्ति मम दिव्यानां विभूतीनां परन्तप, एष तुद्देशतः प्रोक्तो विभूते विस्तरो मया। हे परंतप, शत्रुओं के विजेता, मेरी दैवी विभूतियों का कोई अंत नहीं है। मैंने तुमसे जो कहा वह तो मेरी अनंत विभूतियों का संकेत मात्र है। तो केवल जितनी विभूतियां भगवान यहाँ कह रहे हैं वो ही अंतिम नहीं है। परमेश्वर की शक्तियां, विभूतियां अनेक प्रकार से जानी जाती हैं और सबका संभव वर्णन कर पाना संभव नहीं है। तो अर्जुन की जिज्ञासा को शांत शांत करने के लिए भगवान कहते हैं, मैं इसमें से थोड़े उदाहरण प्रस्तुत कर रहा हूँ। श्लोक संख्या 41 में कहते हैं, यत् यत् विभूतिमत्सत्त्वं श्रीमत् ऊर्जितम एव वा तत्तत् एव अवगच्छत्वं मम तेजो अंश संभव। यत् यत् विभूतिमत्सत्त्वं श्रीमत् ऊर्जितमेव वा तत्तत् एवागच्छत्वं मम तेजो अंश संभव।
तुम जान लो कि सारा ऐश्वर्य, सौंदर्य तथा तेजस्वी सृष्टियां मेरे तेज के एक स्फुलिंग मात्र से उत्पन्न है। भगवान के संपूर्ण तेज के एक चिंगारी से ये सारा ऐश्वर्य, सौंदर्य तथा तेजस्वी सृष्टियां उत्पन्न हुई हैं। तो ये सब कुछ जो जगत में हमें लक्ष्य दृश्यमान है, ये कृष्ण की विभूति का एक अंश स्वरूप समझना चाहिए। और किसी भी अलौकिक तेजयुक्त वस्तु को कृष्ण की विभूति समझना अतिशयोक्ति नहीं है। शास्त्र कहते हैं वो और कुछ नहीं, वास्तव में कृष्ण की विभूति है। तो श्लोक संख्या 42 जो इस अध्याय का अंतिम श्लोक है, भगवान अर्जुन को स्पष्ट करते हुए कहते हैं, अथवा बहु नैतेन किं ज्ञातेन तवार्जुन विष्टभ्याहम् इदं कृत्स्नम् एकांशेन स्थितो जगत्। अथवा बहु नैतेन किं ज्ञातेन तवार्जुन विष्टभ्याहम् इदं कृत्स्नम् एकांशेन स्थितो जगत्। किंतु हे अर्जुन, इस सारे विशद ज्ञान की आवश्यकता क्या है? मैं तो अपने एक अंश मात्र से संपूर्ण ब्रह्मांड में व्याप्त होकर इसको धारण करता हूँ। तो श्लोक संख्या 41 में भगवान ने स्पष्ट किया है कि ये मेरी समस्त तेज के अंश का एक स्फुलिंग मात्र है। और यहाँ भगवान स्पष्ट करते हैं कि ये जो कुछ भी है ये अंश के तेज मात्र से मैं धारण कर रहा हूँ। तो ऐसा नहीं है कि ये सब कहीं अनियंत्रित रूप से विस्तारित है, मेरे द्वारा नियंत्रित है। अंततोगत्वा मुझसे उद्भूत है और मुझ में ही समाहित है। SrilaPrabhupada कहते हैं कि यहाँ पर महान आचार्य जो कृष्ण परंपरा में हुए श्री बलदेव विद्याभूषण इस अध्याय की टीका का समापन कर रहे हैं, क्योंकि विभूतियों के बारे में हमने श्रवण किया तो बलदेव विद्याभूषण कह रहे हैं, यत् शक्तिलेशात् सूर्याद्या भवन्त्यत्युग्रचेतस यदंशेन धृतं विश्वं स कृष्णो दशमेर्चयेत्। प्रबल सूर्य भी कृष्ण की शक्ति से अपनी शक्ति प्राप्त करता है और सारे संसार का पालन कृष्ण के एक लघु अंश द्वारा होता है। अतः श्री कृष्ण पूजनीय है। तो श्रीमद् भगवद गीता के 10वें अध्याय श्री भगवान का ऐश्वर्य का भक्ति वेदांत तात्पर्य यहाँ पर समाप्त हो रहा है। इस प्रकार भगवान संक्षेप में ही सही पर सब कुछ का स्रोत मैं हूँ, हर जगह मैं उपस्थित हूँ। पूरी गीता के सार के स्वरूप में भगवान कह रहे हैं मैं सर्वव्यापी परमात्मा हूँ और सारा ऐश्वर्य मेरे एक स्फुलिंग चिंगारी मात्र से प्रस्फुटित हो रहा है। वास्तव में मेरी दिव्य विभूतियों का कोई अंत नहीं है, मेरा ऐश्वर्य असीमित है। तो इसी भाव के साथ हम अपनी भक्ति भगवान के चरणारविंद में और दृढ़वान हो इसके लिए प्रार्थना करेंगे। इन समस्त ऐश्वर्यों को स्मरण जहां तक संभव स्मरण करते हुए भगवान की भक्ति में अपने आप को और प्रगाढ़ रूप से चेतनाबद्ध करने का प्रयास करेंगे। यही वास्तव में कृष्ण भावनामृत चेतना है। तो आज के सत्र को यहीं पर समाप्त करते हैं। किसी भी प्रकार की टिप्पणी के लिए, जिज्ञासा के लिए आप अपने जो भी आपका संदेश हो उसे सूचना को प्रेषित कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में या जहां पर भी आप जुड़े हुए हैं। अगले सत्र में हम लोग भगवान का और अर्जुन का ये संवाद अध्याय 11 में प्रवेश करेगा, भगवान के विराट रूप का वहां दर्शन करेंगे। तो अगले सत्र में भगवत गीता से अध्याय 11 आरंभ करेंगे। SrilaPrabhupada की जय, श्रील गुरुदेव की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, श्रीमद् भगवत गीता की जय। हरे कृष्णा।